हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अभी सेफ होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम btt coin और TRX coin के बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही साथ हम bitcoin update पर थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देंगे कि bitcoin में आगे क्या हो सकता है और ALTCOIN मार्केट में आगे हमें क्या देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं बीटीसी के अपने वीकली चार्ट पे, जिसपे हम अपडेट करते हुए आ रहे हैं आपको बहुत पहले से, जब bitcoin का प्राइस 48,000 था। तो अभी वीकली चार्ट में यहाँ पे कुछ रिवर्सल का साइन नहीं दिखाई पड़ा जहाँ से हम ऐसा प्रिडिक्ट कर सकेंगे bitcoin का प्राइस यहाँ से नीचे आएगा। हालांकि थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पे होना चाहिए, जिसने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी वो देख ले, वहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है आठ मिनट की वीडियो में। तो मेक श्योर कि आप पूरा देख लीजिए अगर आप करेक्शन के बारे में जानना चाहते हैं तो। दोबारा चलते हैं हम यहाँ पे बीटीसी के लोअर टाइम फ्रेम पे थर्टी मिनट के चार्ट पे। यहाँ पर एक हमें ब्रेकआउट का साइन दिख रहा है, क्योंकि आप यहाँ पर देखोगे जितने भी हाई बन रहे हैं ये सब यहाँ पर ऊपर बन रहे हैं। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पे ये एक पहला हाई है, दूसरा है, तीसरा और ये चौथा। यहाँ पर सक्सेसफुली मार्केट यहाँ पे एक रेंज बाउंड हो गई थी पूरी तरीके से, जो ये मार्केट में दिखा देता हूँ आपको। ये मार्केट हमारी चली थी यहाँ पे सोलह तारीख से लेके और यहाँ पे सत्रह तारीख तक, ठीक है। डेढ़ से दो दिन मार्केट यहाँ पे रेंज बाउंडेड चली। हमेशा मैंने देखा है जब भी यहाँ पे मार्केट को ऊपर जाना होता है पहले यहाँ पे ब्रेकडाउन करती है। इससे क्या होता है, जितने लोग ने लॉन्ग किया होता है उनका लॉन्ग यहाँ पे लिक्विडेट हो जाता है, फिर मार्केट जितने लोग यहाँ पे शॉर्ट करते हैं उनको लिक्विडेट कर देती है ऊपर जाके। तो ऐसा ही सीन कुछ यहाँ पर हो सकता है। यहाँ पर जो नियरेस्ट सपोर्ट है वो है sixty one thousand two hundred dollar का। तो मे बी प्राइस यहाँ से ब्रेकडाउन हो जाए, लेकिन सिक्सटी वन थाउजेंड टू हंड्रेड को ना ब्रेक करे और फिर यहाँ से एक हमें पुल बैक देखने को मिले, क्योंकि काफ़ी लोग की यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन ओपन होगी, तो ऐसा जाके ये इस तरह जा सकता है। लेकिन अगर sixty one thousand two hundred break हो जाता है तो bitcoin का प्राइस डायरेक्ट fifty eight thousand seven hundred ninety three dollar पे आ जाएगा। इसको आप एग्जैक्ट नोट करके कहीं पे रख सकते हो। और सिक्सटी वन थाउजेंड टू हंड्रेड के नीचे आप अपनी एक शॉर्ट पोजीशन जो है उसको भी ओपन कर सकते हो। और अगर ये इसके ऊपर ब्रेकआउट होता है और रिटेस्ट करता है तो यहाँ से आप एक लॉन्ग पोजीशन ओपन करना अपनी। और अभी जब तक यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं होता तब तक आप कोई भी पोजीशन मत ओपन करना। और अगर उसके ऊपर ब्रेकआउट होता है तो अपनी पोजीशन आप ओपन करना, और जो आप अपना यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना वो sixty one thousand eight hundred forty one का लगाना। आपका रिस्क रिवॉर्ड जो होगा वन रेशियो फोर का होने वाला है। वन परसेंट का स्टॉप लॉस होगा, फोर परसेंट का गेन होगा आपका। Sixty five thousand nine hundred twenty four मेरा जो है नेक्स्ट टारगेट रहने वाला है। छोटी सी रेजिस्टेंस जो है वो फेस होगी sixty three thousand nine hundred fifty two पे, बट वो ईजिली ब्रेक हो जाएगी जिस तरह से वॉल्यूम यहाँ पर आएगा। और प्राइस जो हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा sixty five thousand nine hundred twenty four dollar का होगा। तो इस पर आप नज़र एक बार बनाए हुए रख सकते हैं। यहाँ पर चलते हैं TRX में। TRX में यहाँ पे मैं दोनों चार्ट पे अपडेट करूँगा, बीटीसी चार्ट और यूएसडीटी चार्ट पे। बीटीसी चार्ट पे अच्छा खासा एक ट्रेंड लाइन फॉलो कर रहा है। अभी ट्रेंड लाइन में थोड़ा सा ब्रेकडाउन हमें देखने को मिल रहा है नीचे के साइड में। अगर ये अच्छा खासा वॉल्यूम यहाँ पर आता है तो TRX का प्राइस जो है वन थर्टी एट से लेके वन फोर्टी सिक्स के बीच से एक रिवर्सल ले सकता है। काफ़ी अच्छा सपोर्ट है, प्रीवियसली हमने देखा है एक बार, दो बार, तीन, चार, चार बार ये टेस्ट हो चुका है और पांचवी बार यहाँ से एक रिवर्सल ले सकता है। अगर ये रिवर्सल लेता है तो ठीक है, लेकिन अगर ये रिवर्सल नहीं लेता है, यहाँ से फेल हो जाता है, तो आप इस ट्रेंड लाइन पर नज़र रखिएगा। यहाँ से जो प्राइस है वो सीधा यहाँ पर ब्रेकडाउन हो सकता है सेवेंटी फोर की तरफ। लेकिन अगर बीटीसी पेयर में प्राइस नीचे आता है तो हमें यूएसडीटी पेयर में भी अच्छा खासा मूव देखने को मिल सकता है।
यहाँ पर कोई खास इतना मूव TRX में अभी है नहीं। मैं एक पैटर्न है जो मैं देख रहा हूँ, I don't think, I think कि वो पैटर्न यहाँ पर थोड़ा सा वर्क करना चाहिए। काफ़ी लोग को इस पैटर्न के बारे में नहीं पता होगा। अगर आप देखिए यहाँ पे तो एक ये पैटर्न है, ठीक है, आप लोग में से काफ़ी लोग यूज़ नहीं करते होंगे, मैं भी पर्सनली यूज़ नहीं करता हूँ इसका। मैं अभी मैं सिर्फ रफली बना रहा हूँ, ठीक है, ये पैटर्न। तो आप देखो यहाँ पर ये पैटर्न आप देखो, ये पैटर्न है डायमंड पैटर्न की तरह है, बट ये ज़्यादातर टॉप और बॉटम पे बनता है। तो अगर हम बड़े टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो कहीं ना कहीं TRX के नीचे के साइड पे ही होगा। लेकिन यहाँ पे जो ऑल टाइम हाई है इसका, सॉरी ऑल टाइम हाई कह रहा हूँ, यहाँ पर जो इसका प्रीवियस अभी हाई यहाँ पे लगा हुआ है, यहाँ तक ये प्राइस टच कर सकता है अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो। अब ये इसको ब्रेकआउट क्यों कर सकता है, इसका मैं एक और रीज़न आप लोग को देता हूँ, ठीक है। आप इस चीज़ को ध्यान दो, प्राइस जब भी यहाँ से बॉटम से ऊपर गया है तो यहाँ पर जो इसने लो बनाया है, यहाँ पर इसने अपना एक सपोर्ट कंफर्म किया है, ठीक है। इस एरिया में इसने अपना एक सपोर्ट कंफर्म किया है, जो एरिया यहाँ पर देखने को मिला zero point seven nine, zero point zero seven nine से लेकर zero point zero eight two, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देखो एक ये हाई बना हुआ है और एक ये इस हाई को मैनेज किया हुआ है। तो अगर यहाँ से ब्रेकआउट होता है ऊपर की तरफ, तो ऊपर की तरफ मैं आपको बता दूँ यहाँ पे टेक्निकली जो इसका टारगेट होता है वो टारगेट हमारा क्या होने वाला है, ठीक है। यहाँ से अगर आप ब्रेकआउट मानते हो तो जो हमारा टारगेट है ये इसके हाई के नियर अबाउट होगा। मैं आप लोग के सामने लाइव टीए करके दिखा रहा हूँ जिससे आप लोग को थोड़ी सी नॉलेज हो जाए। तो टारगेट जो होगा 0.14 के नियर अबाउट होने वाला है। लेकिन अगर आप यहाँ पे लॉन्ग की पोजीशन ओपन कर रहे हो या फिर आप सॉरी स्पॉट में बाई कर रहे हो तो मेक श्योर कि अगर प्राइस 0.081 से नीचे आता है तो आप एग्जिट कर जाओ, क्योंकि उसके बाद डायरेक्टली प्राइस 0.059 तक आ जाएगा। ये बात गारंटीड है, मैं एकदम श्योरली बोल सकता हूँ। अगर प्राइस इस लेवल को क्रॉस करता है, एक बड़ी सी रेड कैंडल बनती है 0.082 तक, तो प्राइस एग्जैक्टली अगर यहाँ से कुछ ऐसा ब्रेकडाउन होता है, रिटेस्ट होता है, तो प्राइस एग्जैक्टली इस लेवल पे थोड़ा सा कॉन्सोलिडेट होगा और प्राइस दोबारा नीचे इस लेवल पे गिर जाएगा। ये एकदम गारंटीड की बात है, ठीक है। और यहाँ से अगर ये प्राइस ऊपर निकलता है, ब्रेकआउट होता है, तो ऊपर चला जाएगा। अब ज़्यादातर चांसेस ब्रेकआउट होने के ही हैं, क्योंकि मेरे पास दो रीज़न है ब्रेकआउट देने के आपको। पहला रीज़न है ये बीटीसी वाला चार्ट और दूसरा रीज़न है ये यूएसडीटी में जो यहाँ पे सपोर्ट कंफर्म हुआ है डबल बॉटम के बाद, और यहाँ पर ये जो जो ऊपर की साइड पे ये हाई बना रहा है, ठीक है। ये इसकी एक नेक लाइन होगी और यहाँ से इस नेक लाइन का ब्रेक होने के बाद अगर ये ब्रेकआउट होता है, थोड़ा सा चार्ट गंदा हो गया होगा, तो डेफिनेटली मैं टारगेट मान के चल रहा हूँ कि 0.14 तक देखने को मिलेगा। पर्सनली मैं भी होल्ड कर रहा हूँ। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है ये पैटर्न तो आप यहाँ पर जाके गूगल पे लिख सकते हो कि डायमंड पैटर्न इन ट्रेडिंग, आपको ये पैटर्न दिख जाएगा। यहाँ पे जितनी भी चीज़ें आपको यहाँ पे मनी कंट्रोल की वेबसाइट मिल जाएगी, आप जानते होंगे मनी कंट्रोल की वेबसाइट, वहाँ पर आप जाते हो तो इसके बारे में आप मनी कंट्रोल पे पूरी तरीके से पढ़ सकते हो। इसका ब्रेकआउट ब्रेकडाउन होता है तो क्या होता है, मैंने आप लोग के लिए सिंपली इस पैटर्न को ओपन करके यहाँ पे रख दिया जिससे आपको मदद मिल सके। बात करते हैं यहाँ पे बीटीटी की, ठीक है। बीटीटी में हालांकि मेरी और भी थोड़ी एनालिसिस है, बट मैं आपको दूसरे चार्ट पे बता रहा हूँ जिससे आपको समझने में आसानी हो। दो से तीन फैक्टर बताऊंगा मुझे ऐसा क्यों लगता है कि प्राइस इसका ऊपर जा सकता है। जैसा कि हमें पता है बीटीटी जो है वो यहाँ पर TRX को फॉलो करता है, TRX BTT को एक दूसरे को सब फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर आप देखो प्राइस जो है, मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ तो आप समझ पाओगे। यहाँ पे प्राइस नीचे आया, ठीक है, यहाँ पे पहला लो, दूसरा लो, तीसरा लो, चौथा लो, पांचवा लो, यहाँ पे लोअर लो बनाता हुआ आ रहा, आ रहा था, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो सब लोगों ने यहाँ पर एक जगह पे सपोर्ट कंफर्म हुआ नियर अबाउट zero point double zero one four, ठीक है। फिर यहाँ पर डबल बॉटम लगा, प्राइस यहाँ पे इस नेक लाइन को यहाँ पे ब्रेक किया, ब्रेक करने से पहले प्राइस थोड़ा सा कॉन्सोलिडेट हुआ, ठीक है, ऊपर गया, यहाँ पर एक हाई बनाया, फिर एक ये हाई हुआ, फिर अभी ये जो हाई बनाया ये पिछले हाई से ऊपर है। मेरे हिसाब से अगर यहाँ से प्राइस को ऊपर जाना है तो प्राइस को इस लेवल को रिस्पेक्ट करना होगा, वो लेवल है zero point double zero two eight five seven. अगर आप इसमें होल्डिंग बनाकर रखे हुए हो तो आप इसको होल्ड करो, मेरे हिसाब से प्राइस इस लेवल तक इस तरह चलने वाला है। एक ये इस तरह आया, यहाँ तक बहुत ज़्यादा अगर ब्रेकडाउन होगा तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक विक बनाएगा, फिर प्राइस ऊपर और इस हाई को ब्रेक करेगा पहले तो, फिर आएगा यहाँ पे, यहाँ तक नहीं आना चाहिए हालांकि टेस्ट करने, फिर ऊपर और ये इस तरह इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए ब्रेकआउट कर जाएगा, ठीक है। तो ओवरऑल जो हमारी प्रिडिक्शन है वो इस तरह प्राइस के चलने की है, इस तरह चल के यहाँ से ब्रेकआउट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे स्टॉप लॉस के लिए अगर आप सोच रहे हो कि मार्केट में ट्रेंड रिवर्सल कब होगा, यहाँ पर इन केस मार्केट में एक बड़ा डंप आता है zero point double zero two seven eight three, ठीक है। इस लेवल को अगर मार्केट इस तरह ब्रेकडाउन कर देती है, मार्केट यहाँ से ब्रेकडाउन होती है, रिस्पेक्ट करती है, ऊपर जाती है, ट्रेंड लाइन को रेजिस्टेंस को फेस नहीं कर पाती और इस तरह गिर जाती है, ठीक है। तो आप इस लेवल पर कहीं एग्जिट हो जाना। आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो, मैं नहीं कहता इस कॉइन को लॉन्ग टर्म को होल्ड करने के लिए, आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो, आप एग्जिट करना है, क्योंकि अगर वहां से टूटा तो price one zero point double zero one eight तक आ जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ परसेंटेज वाइज से कितना होता है। अगर यहाँ से टूटा तो आपको ये तीस से पैंतीस परसेंट का लॉस देखने को मिल सकता है यहाँ पे, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना। यहाँ पर ये हाई, अभी यहाँ पे जो ये हाई मिल रहा है हमको देखने को फोर नाइन फाइव सेवन और ये हाई, ये हाई जैसे ही ब्रेकडाउन होगा, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट कंफर्म होगा, प्राइस डायरेक्टली ऊपर जाएगा। जो पहला टारगेट होगा zero point double zero five five का होगा, ठीक है। और यहाँ पर जो दूसरा टारगेट हमारा देखने को होगा zero point double zero seven zero का होगा और zero point double zero seven seven eight nine का होगा। और उसके बाद लास्ट टारगेट जो हमारा होने वाला है जीरो पॉइंट वन जीरो का। लेकिन मैं कहूँगा हर पार्ट में आपको सेलिंग करनी है। मैंने सारा कॉन्सेप्ट और सारा लॉजिक आपको समझा दिया बीटीटी और TRX के पीछे। दोनों कॉइन में मैं पॉजिटिव हूँ और मैं निगेटिव कब हो जाऊँगा मुझे ये भी पता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए, अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं आपका प्लान भी रेडी होना चाहिए। मैंने आपको बताया TRX में आप कैसे यहाँ पर एंट्री ले सकते हो, कहाँ पे आपको रिस्क मैनेज करना है, किस जगह पे आपको सबसे पहले पता लग जाएगा। हालांकि ऐसा क्या होता है जब मार्केट में ये कॉइन पंप होगा या डंप होगा तो कई लोग आपको मैसेज देखने के मिलेंगे कि TRX सेल कर दें क्या, TRX बाई कर ले क्या, TRX अगर ब्रेकडाउन होगा तो बोलेंगे कब सेल करें, काफ़ी लॉस हो रहा है। तो एज अ ट्रेडर आपको पहले से पता होगा कि TRX अगर गिरेगा भी तो आपको किस लेवल तक पैनिक नहीं होना है और किस लेवल पे आने के बाद आपको TRX में पैनिक होकर आपको सेल कर देना है या फिर आपको पहले से सोच समझ के सेल कर देना है। उसके बाद बीटीटी में आपको पता होगा कि किस लेवल तक आपको पैनिक नहीं होना है, किस लेवल के बाद आपको थोड़ा सा सोचना समझना है और सेल कर देना है। आपको अपने इमोशन को कंट्रोल करना है, नंबर के हिसाब से चलना है। चार्ट हमेशा नंबर के हिसाब से चलता है, किसी का इमोशन नहीं देखता है, तो हमें भी उसी तरह से चलना है। बीटीसी का यहाँ पे मैंने आपको अपडेट बता दिया। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे मेरी आपसे बात हो रही थी, मैं वीडियो बना रहा था, उतना देर में यहाँ पे बीटीसी का ब्रेकडाउन देखने को मिल गया है और मैंने आपको थर्टी मिनट के चार्ट पे अपडेट दिया। और मैंने आपको, अगर आप अभी भी वीडियो देख रहे हैं, लाइव चल रहा है, मैंने आपके सामने यही चीज़ बोला, यहाँ पे काफ़ी लोगों ने लॉन्ग को ओपन करके रखा होगा, इसी वजह से प्राइस जो है वो नीचे आएगा। और एग्जैक्टली मैंने जो लेवल दिया आपको sixty one thousand two seventy.
देखिए आपके सामने एग्जैक्टली टच हो गया। वीडियो बनाते बनाते यहाँ पर मैं दूसरे कॉइन्स का अपडेट आपको दे रहा था। तो अब इस लेवल के नीचे अगर प्राइस आता है अपनी शॉर्ट को ओपन करना, और ये जो कैंडल है ना 62,434, इसके ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा देना, क्योंकि अब यहाँ पे क्या हो सकता है, जैसा मैंने आपको प्रीवियसली एक एग्जांपल दिखाया है कि यहाँ पर ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पे सिर्फ लॉन्ग को लिक्विडेट करने के लिए ब्रेकडाउन हुआ, प्राइस ऊपर चला गया। अब यहाँ पर देखो ब्रेकडाउन अगर ये हो रहा है तो ये अगर इस लेवल को नहीं तोड़ता तो ये फेक आउट होगा और यहाँ से प्राइस बहुत तेज़ी से ऊपर को स्पाइक अप करेगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अब आप लोग के सामने बताते बताते ये सारी चीज़ें लाइव हो गई हैं, तो इस वीडियो को एंड करने के बाद मैं भी अपनी पोजीशंस पे ध्यान दूंगा थोड़ा सा कि देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये टीए की वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये लाइव एनालिसिस भी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और नेक्स्ट आप बता दीजिएगा आपको किस पर वीडियो चाहिए तो उस पर हम आपको वीडियो दे देंगे। Thank you so much.